जय हिंद दोस्तों, मैं जितेंद्र आपके अपने YouTube channel JIT MTech में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि थंबनेल में पड़ा है कि 2018 RRB group D Allahabad zone से मेरा सिलेक्शन हो गया था, मतलब नौकरी लग गई थी। तो उसके बारे में मैं सोचा कि थोड़ी जानकारी आपको दे दूं। अभी तो वहां खैर जॉब नहीं कर रहा हूं। तो जैसा कि बहुत सारे वीडियोज यूट्यूब पे पड़े हैं और आप लोगों को जानकारियाँ दी जाती हैं, आधी अधूरी दी जाती हैं या सही सही नहीं दी जाती और आप लोग उसी को फॉलो करते हैं। तो मैं उस प्रोसेस से गुजरा हूँ स्टेप बाय स्टेप, और उसका अगर आप लोगों को यकीन नहीं हो तो सबूत भी देना पड़ता है। तो हम दे रहे हैं कि भाई कि देखिए ये हमारा C B T R R B group D C B T का एडमिट कार्ड है। और सी बी टी के बाद जब क्वालिफाई हो जाते हैं, मेरिट बन जाती है और तीन गुना स्टूडेंट को बुलाया जाता है। किसके लिए? P T, physical eligibility test, P T के लिए बुलाया जाता है। तो वो इसका एडमिट कार्ड है। और फिर उसके बाद पीटी क्वालिफाई होने के बाद जब फाइनल होता है, और फाइनल होने के बाद काय का लेटर आता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल का एक ही लेटर मिलता है, एक ही दिन या दो दिन में दोनों हो जाता है। तो ये देखिए अभी इसका हम फ़ोटोज़ लगा देंगे स्क्रीन पे, आप लोग देख लीजिएगा। तो जैसा कि हम उस प्रोसेस से गुजरे हैं स्टेप बाय स्टेप में क्या करना है और कैसे कैसे होता है, सारा प्रोसेस हमने फॉलो किया था। तो हम सोचे कि आप लोगों को बता दें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए आप लोग। और इससे जुड़ी मैं बहुत सारी जानकारियाँ दूंगा। उसके अलावा और सारी वैकेंसीज के टेक्निकल एएलपी और उससे जुड़ा रहता हूँ और लोगों को पढ़ाता हूँ, गाइड भी करता हूँ, तो उसकी सारी जानकारियाँ दूंगा। इससे पहले सॉरी, तो इसलिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हम आपको आज बताने वाले हैं पीटी के बारे में, physical eligibility test group D में क्या होता है। कि मेरा पीटी डीएसए ग्राउंड में हुआ था और इलाहाबाद में ये है डीएसए ग्राउंड, ढाई सौ मीटर ग्राउंड है और ढाई सौ मीटर का ग्राउंड है तो एक हज़ार मतलब एक किलोमीटर एक हज़ार मीटर से दौड़ना रहता है। तो ढाई सौ मीटर का है तो एक हज़ार मीटर एक किलोमीटर चार मिनट पाँच से पंद्रह सेकंड में जनरल बच्चों को मतलब बॉयज़ को दौड़ना रहता है। तो उसमें हम क्या गलतियां कर जाते हैं, क्यों बहुत सारे अच्छे अच्छे बच्चे डिसक्वालीफाई हो रहे हैं। क्या एक किलोमीटर दौड़ना बहुत बड़ी बात है और चार मिनट पंद्रह सेकंड बहुत कम समय है? नहीं, ऐसा नहीं है। आप लोग कभी-कभी होता है ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, सोचते हैं हम कर लेंगे, लेकिन वो ऐसा प्रोसेस होता है आपको दिन भर लटका देंगे इधर उधर करने में और आप लोगों को उससे एनर्जी लॉस हो जाती है। और एनर्जी जब लॉस हो जाती है तो मैं जो बताने वो बहुत माइन्यूट गलतियां होती है जिससे एक दो, दो सेकेंड, पंद्रह सेकेंड, दस सेकेंड, पाँच सेकेंड और थोड़ी एरर्स के कारण आप डिसक्वालीफाई हो जाते हैं। और बहुत सारे बच्चे डिसक्वालीफाई हो रहे हैं और उसमें दिक्कत ये आ रही है कि वो सही से फॉलो नहीं कर पा रहे हैं। एक रूटीन होता है, जैसे आप वहाँ गए तो आपको क्या पहनना है, कपड़े किस टाइप के पहनने हैं, शूज डालने हैं कि नहीं डालने हैं, ग्राउंड कैसा है, उसमें कंकड़ है कि नहीं है, प्लेन है, मिट्टी कैसी है, उसके बाद बोरी उठाना है, बोरी उठा के कैसे चलना है, कैसे दौड़ना है, क्या स्टेप्स होते हैं, बहुत माइन्यूट वो लोग ऐसे आपको माइन्यूट एरर कर देंगे कि आप वहाँ फॉल्ट कर जाएंगे, और जब फॉल्ट कर जाएंगे तो फेल हो जाएंगे, सारी मेहनत पे पानी फिर जाएगा बस थोड़े से फॉल्ट के कारण। और वहाँ दौड़ते समय हम भी दौड़े हैं, बहुत थकान लगती है। हमने अगर फील्ड पे दौड़ के चेक किया एक किलोमीटर मेरा चार मिनट में हो गया, लेकिन मैं अपना बता दूं, मैं दो सेकेंड दो सेकेंड दो सेकेंड बहुत कम होता है, दो सेकेंड से ही क्वालिफाई हुआ था। अगर दो सेकेंड लेट हो जाता मैं डिसक्वालीफाई हो जाता। तो मतलब समझ रहे हैं ना कि बहुत एक्यूरेसी का ध्यान रखना पड़ता है। हाँ, जो दौड़ रहा है, जो फिजिकली फिट है, वो तो बहुत तीन मिनट में भी लोग पूरे कर देते हैं, लेकिन कुछ लोगों के लिए क्या, बहुत सारे लोगों के लिए दिक्कत होती है। तो हम बताने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप क्या होगा, तो ध्यान से देखिएगा वीडियो और पूरा देखिएगा वीडियो। तो हम ये बताने वाले हैं कि सीबीटी के बाद वन इस टू थ्री मतलब तीन गुना स्टूडेंट को बुलाता है, किसके लिए, पीटी के लिए। उसके बाद पीटी के बाद क्या होता है, पीटी में जब आप क्वालिफाई क्वालिफाई हो जाते हैं तो उसके बाद नंबर ऑफ सीट, जितनी ही सीट रहती है, अगर पीटी क्वालिफाई हो गया समझिए नौकरी लग गई आपकी, तो ये वाला लेटर आता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वाला। तो समझिए कि जितने नंबर ऑफ कैंडिडेट रहते हैं उतने ही नंबर कैंडिडेट को वेरिफिकेशन, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल के लिए बुलाता है, ठीक। तो पीटी में क्या होता है, पैंतीस के जी का वेट उठाना रहता है, और वेट ध्यान से सुनिएगा, पैंतीस के जी का वेट उठाना रहता है, और वेट क्या है, वो ज़मीन पे नहीं रहता, वो क्या होता है, वो टेबल पे रहता है। कितने, आपकी कमर के हाइट, पैंतीस के जी वैसे ज़मीन से उठाएंगे तो बहुत टफ है उठाना, जो हल्के बॉडी का है मेरे जैसा। तो पैंतीस के जी का वेट ज़मीन से नहीं उठाना रहता, वो टेबल पर रखा है। हमारे डीएसए ग्राउंड में टेबल पर रखा रहता है, बाकी का मैं नहीं जानता, लेकिन मैक्सिमम जगह टेबल पे ही रखा जाता है, सारी जगह टेबल पे ही रखा जाता है। टेबल से उठा के क्या करना है, तो कंधे पे, कंधे पे रख के, कंधे पे रख के ध्यान से सुनिएगा, बहुत लोग जल्दबाजी में दौड़ते हैं और समय कितना रहता है, दो मिनट का। दो मिनट का समय बहुत होता है और सौ मीटर ही चलना रहता है। तो बहुत लोग जल्दबाजी में दौड़ते हैं और दौड़ते समय ही आपकी एनर्जी लॉस होती है, यहीं माइनर फॉल्ट हो जाता है। आप रेंगिए, थोड़ा तेज़ रेंगिए, रेंगने का दो स्टाइल होता है, धीरे धीरे लोग रेंगते हैं और चलने, और एक तेज़ रेंगते हैं, मतलब चलने की स्टाइल थोड़ा तेज़ करिए, तो थोड़ा तेज़ी तेज़ी से चलिए, दौड़िए नहीं। दौड़ते समय आपकी एनर्जी लॉस होगी, कंधे पे पैंतीस के जी का वेट है, आप पे इम्पैक्ट पड़ेगा, और इम्पैक्ट पड़ेगा तो बॉडी में बहुत सारा वाइब्रेशन होता है जिससे एनर्जी लॉस होती है। और जस्ट बोरी वहाँ रखने के बाद, जस्ट बोरी वहाँ रखने के बाद तुरंत आपको दौड़ाएंगे, रन कराएंगे, आपकी एनर्जी लेवल वैसे ही थक जाएंगे, सौ मीटर दौड़े रहेंगे और उसके बाद फिर आप डिसक्वालीफाई होंगे। ये बहुत गलत बात है। तो हम आपको सही बात बता रहे हैं कि आपको दौड़ना नहीं है, आपको रेंग के चलना है। दो मिनट बहुत होता है, केवल सौ मीटर चलना है, उसमें चार मिनट पंद्रह सेकंड में एक हज़ार मीटर दौड़ना है। यहाँ सौ मीटर ही आप रेंग के आराम से दो मिनट में पास हो जाएंगे। और ध्यान रखिएगा कि वो बोरी, जो बोरी आप उठाए हैं कंधे पर, वो बोरी नीचे नहीं गिरनी चाहिए। अगर नीचे गिर गई तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, क्योंकि आप 35 केजी वेट उठाने लायक group d में नहीं है। group d में वेट उठाना पड़ता है, जो ट्रैकमैन होता है वो रिंच पिलास लेके उसका वेट लेके चलता है, तो उसी को आ, उसका फिजिकल टेस्ट करते हैं। तो ध्यान रखिए कि बोरी नहीं गिरनी चाहिए। उसके बाद दौड़ते समय जूता जूता अगर आप पहन के दौड़ रहे हैं, प्रैक्टिस किए हैं तो पहन के दौड़िए, और जूता अपने साइज़ का टाइट फिट रहना चाहिए, नहीं कि लूज जूता पहन लें तो उसमें भी दिक्कत होती है। और और ग्राउंड का जानकारी देना चाहिए, भाई ग्राउंड कैसे रहना, और खाने पीने का ध्यान देना चाहिए। बहुत हैवी खाना खा के नहीं जाना, जूस लेके जाओ, मौसमी का जूस लेके जाओ, कुछ भी अगर लिक्विड पी के जाओ, और बहुत ज़्यादा पानी वगैरह ना पियो, लेकिन लिक्विड मौसमी का जूस पियो, जूस पियो सॉरी। और उसके बाद आपका क्वालिफाई हो जाएंगे अगर इसको फॉलो करेंगे। और हाँ, दौड़ना, अगर आप लोग दौड़ रहे हैं, रेगुलर दौड़ रहे हैं, तो आपको कुछ बॉडी में कोई दिक्कत नहीं आ रही, ना मांसपेशियों में खिंचाव आ रहा है, ना तो थकान फील हो रही, तो आप लोग रेगुलर दौड़ते रहिए। लेकिन कुछ लोग जो कभी-कभी दौड़ते हैं, वो एक दिन दौड़ने के बाद उनकी मांसपेशी खिंच जाती है। इसलिए कोशिश करिए कि इसलिए कोशिश करिए कि फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट के दो से तीन दिन पहले ही आप दौड़ना बंद कर दें, जिससे आपकी बॉडी वहाँ ताज़ी रहे। और जाके वहाँ, जैसे हमने कहा है कि आराम से बोरी उठाना है, चलना है, उसके बाद फिर बोरी रखना है, फिर आराम से पहले स्टेप में बहुत फास्ट नहीं दौड़ना है, दो दो राउंड, जैसे चार राउंड मारना है तो दो राउंड थोड़ा आराम से दौड़िए, उसके बाद दो राउंड अपनी पूरी ताकत, जितनी भी तुम्हारे पास औकात है, आपके पास सॉरी जितनी भी औकात है उसके उस औकात से आप दौड़िए और आप पास हो जाएंगे। ऐसे हम भी किए थे और पास हो गए और आपके सामने खड़े हैं। और वीडियो अच्छा लगा हो तो ढेर सारा प्यार दीजिए, इसको सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और लोगों को शेयर करिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।